हेलो फ्रेंड्स, वेलकम करता हूं, मैं आप सभी का अपने चैनल सॉफ्ट टेक में आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि एक होम थेयटर के IC को जो 20-30 नंबर का है उसे कैसे चेक करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां मेरे फर्स चाड़ा IC है जोके फुल कंडिशन में सभी वर्क कर रहे हैं और एक IC सॉट है जिस इलेक्ट्रिकली सॉट लग चुका है अब ख़ड़ा हो गया अब हमें मल्टी मीटर को डायोड रेंज में लखना है उसके बाद इसके पलस वायर को हमें इस आइसी के टॉप पर लगाना है और फर्स्ट पीन पर माइनेस वायर लगा के चेक करेंगे देखते हैं कि केतना रेंज आता है इसमें सॉरी मैंने फ्रिक्वेंसी बेंज पर रखा था डायोड रेंज पर अब आगिया यहां को 774 रेंज बता रहा है अब सेकंड पीन चेक करते हैं इसमें भी लगवख सेम है अब थर्ट पीन चेक करते हैं अब थर्ट पीन पर बज़र बीप करने लगेगा अब फिफ्थ पीन पर लगवख सारी 600 के रेंज में अब यह सी को हमने चेक कर लिया तो यह सी अब कंडिशन में इसी तरीके से दूसरी आइसी को चेक करेंगे यह भी आइसी ठीक है अब यहां जो सॉट आइसी है उसको चेक करके देखते हैं इसका फर्स्ट और सेकंड पिंट सही मिलेगा यह वो भी खड़ाब हो सकता है लाकिन इसमें सही रेंज देरा है कि अब कि अब करेंगा थर्ट प्रिंट पर बदर बीप करेंगा फॉर्थ प्रिंट पर भी बदर बीप करने लगा और फिर्थ बारे पर भी इसका मतलब यह ऐसी खड़ाब है तो चलिए अब मल्टी मीटर को बंद कर लेते हैं तो इस तरह हमने देखा कि एक फॉम्टेटरा ऐसी को कैसे चेक करते हैं तो मेरे नए महमाने से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकन को क्लिक करें ताकि आप मेरे ऐसे ही वीडियो को सबसे पहले देख सकें थैंक्स फॉर वाचिंग